तो गाइस विल्कम बैक यहां पर आप सभी लोगों को कि एट लिस्ट वीडियो को थोड़ा सा भाई कोशिश करना बतलब थोड़ा सा कोशिश करना की समझने की मैं क्या बोलना चाहता हूं अब किस वज़े से इस चीज को बोल रहा हूं एस फैन सी बात है मैं खुले तौर बोलता हूं और मैं प्रॉपरली बोलता हूं इस चीज को मैं इस इस को एक्षे गुमार में पूरी तरह से फैन हूं और मेरे चैनल के ओपर आप वीडियो भी रेखेंगे काफी सारे आपको मै आपको वीडियो मिल जाएंगे इसे रिलेटेट क्यों कि भाई मुझे मालूम है बंदा कैसा है और मुझे मालूम है कि इस बंदों को किस तरह से टार्गेट किया था सोचल मीडिया के ऊपर सब्सक्राइब किसी एक ग्रूप का हिस्सा बनाने को इश्करों जिससे उसका कु अपर तरीके से लौजिक के साथ अपने वीडियो बनाते हैं मुझसे काफी बड़े योट्यूबर हैं काफी experience बनते हैं मुझसे काफी बड़े भी हैं मैं इस तीस के एक्सपर्ट करता हूं के वीडियो को देखा जहां पर वो किसी और मुवी के बारे में बात कर रहे था कि कुछी और थर्ड परसन ने अक्षे कुमार का नाम लिया और इन्हों ने अक्षे कुमार के नाम को पिक करते हुए यहां पर जबरदस्ति उनको उस लिफ्ट विंग का पार बताया जहां पर कुछ भी सही नहीं होता उनकी गंदी मान सिकता होती गंदी पॉलिटिक्स लोग ख एक एसी लोबी का यहां पर इन्हों में भाई साब इस्ता बना दिया तुरंत इस्ता बना दिया अक्षे कुमार के बारे में मैं को क्या बता हूं सबसे पहले तो मैं बात कहूंगा कि मतलब मतलब मुझे पर्सनली आप से एक्स्पेक्टेशन नहीं थी कि आप इस तरह की व मैं आपको screenshot दिखाने कोईश्च करूंगा यह मुझे copyright देंगे किने देंगे बट फिर भी मैं दिखाने कोईश्च करूंगा चार सल पहले इन्होंने एक वीडियो बनाया था मैंने बहुत पहले देख लिया था अक्षे कुमार क्या बंदा है जो चार सल पहले खुद लोग कोईश्या कैसी आक्षे कुमार कि साथ सोचता अक्षे कुंमार किसी अपने दर्म को अपने लोगों को भाइसाभ यहां पर अपने इंडियन आर्मी को इंडिया को की सफोर्ट करता है यह बंदा जानता बड़ उसके बट यहाँ सके बटना आने के लिए कि नहीं मैं अलग हूं और मैं इनको तक नहीं छोड़ता हूं यह आपको दिखाना था भाई आप महार हो और आपके चश्मे के पीछे जो इंसान छुपा है न वो कहीं न कहीं साफ साफ नजर आ रहा है आप लोगों को इन्हों ने किसी यूटूबर के खिलाफ वीडियो वनाया था जहां पर इन्हों ने प्रॉपर तरीके से चीजों को समझे विना अपनी तिंकिंग के साब से अपनी किनकी जो इकलागी महां तिकता चलती है किसी मूवी खिलाफ जो भी चीजे करते हैं मतलब इनको क्या ही बोल कोई गौडफादर नहीं रहा उस बंदे ने जीरो से सुरुवात किया है और आज लगबग 30-35 साल होगा इंड़स्री के अंदर आज भी इस टॉप पोजिशन को बरकरार रखने के लिए बंदा हर वो कोशिश करता है और आज भी बंदा यह कोशिश करता है कि अपने पाव सब्सक्राइब ने नहीं किया है और यहां पर इसक्राइब रहना आज और आज ने इसलामोफोबिय और वगयरा चीजिश दिखा रही है बहुत सारी चीज़ें बहुत सकता हूं यहां पर ओपनली मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है लेकिन मैं नहीं बोलता हूं क्योंकि हम लोग इस तरह की बंदे नहीं है एस तरह की मांसिख्ता नहीं रखते मुझे बूरा लगए पस्चल की है अगर बेवी मूवी खराब थी बेवी मूवी किसी चीज़ को प्रोपर तरीके से तो यार आप उसको को इतने साल से पीछे अपने वीडियो के लिगा कर गए इसका फोटो क्यों क्यू प्रमोट कर रहेते क्या आप गलत नहीं है इतने सच्चे हैं जितना भी मतलब किस हद से किस क्या प्राउबलम है आप लोगों को जो संग में치가 नियाथrão इस बंदे तुझ यहां पर लेडिज लोग को सामने खुल करके लेके आते हैं किसी के हिम्मत होती इस सागी मुवी करना नहीं बट यह बंदा करता है तौप एक्टर्स चाहें तो सिर्फ और सिर्फ वो बड़ी से बड़ी मुवी कर सकते हैं बट अक्षेक उमार एक ऐसा बंदा जो बड करता है वो करता है और हर तरह की लोगों के लिए करता है जमीन से जुड़े लोगों के लिए करता है अपने धर्म के लिए करता है अपने देश के लिए करता है हर तरह की चीज़े करता है क्या उसने कोरोना के टाइम पर क्या नहीं किया अपने देश के लिए सपोर्ट क्या वाड आया उसके बावजूत आपको प्रॉल्म है बैक्षे कुमार भी उस आइडियोलोजी का पार्ट है बॉलिवुड की उस लिफ्ट विंग का पार्ट होता तो सोचो रिसा चड़्डा ने जब यहां पे गर्वान से साइब आपको प्रॉल्म होगा उस टाइम पे इकला हो बॉलिवूड का बंदा एक ऐसा इकला होता बॉलिवूड को सूपर स्चार्ट जो खुल करके बॉलिवूड से जुड़े हुए कि लोगों का यहां पर विरूत करता है ओपनली बोलता है कि नहीं यू आ रॉंग आप गलत हो अगर बॉलिवूड की उस मेंडलेटी का पार् सब जानते हुए भी आप नहीं चीजे कहीं यह कहीं लग रहा है इस वज़े से मैं इस वीडियो को मना रहा हूं आप लोग को रिप्लाय दीजिया आप लोग या काफी सही लोग आए कमेंट सेक्शन के तर ग्यान देने के लिए कि नहीं तुम खुद देखो तुम क्या हो लोजिकल बातें करने तो वो जिससरे तोपी आप समर्ज नहीं पाएंगे। कि रेक्र गो समस्ता है किे किस तरह से लोग हिँ गा out